हेलो दोस्तों, अगर आप एक domain परचेस करना सोच रहे हैं तो किस तरह से एक domain परचेस किया जाता है 2022 के साल में, ये 2022 स्टार्ट हो चुका है तो और किस तरह से domain परचेस करना है इसके बारे में इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, गूगल में आप सर्च कर लीजिए godaddy. ओके, जैसे हम godaddy में जाएंगे तो यहाँ पे फर्स्ट सर्च यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो जैसे हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो हम godaddy के साइट पे चले जाएंगे। ओके, तो हम चलिए हम godaddy के साइट पे यहाँ पे क्लिक करके चले जाते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो फर्स्ट इंटरफेस आ रहा है ये godaddy साइट का है। तो आप, आप देख सकते हो यहाँ पे तीन सौ निन्यानवे रुपये से यहाँ पे फर्स्ट ईयर के लिए बता रहा है। ओके, सो फ्रेंड्स, अगर आपको जो domain लेना है वो domain का यहाँ पे जो भी कीवर्ड है वो यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। ओके, तो यहाँ पे मैं allwithg मेरा जो यूट्यूब चैनल है उसको मैं टाइप कर रहा हूँ और मैं इसी नेम से domain परचेस करने वाला हूँ। ओके, मेरी Website के लिए। तो इसे हम चल हम सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम सर्च करेंगे, अगर एक domain हमारे लिए डॉट कॉम domain मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें allwithg डॉट कॉम यहाँ पे हमें मिल चुका है। ओके, तो यहाँ पे अभी तो फाइनली फाइनल ईयर आपको लास्ट में भी पता चल जाएगा कि यहाँ पे ईयर के तीन सौ निन्यानवे यहाँ पे आ रहे हैं, लेकिन फाइनल जब हम सेटअप कंप्लीट करेंगे तब आपको सही प्राइस इसकी पता चल जाएगी। तो यहाँ पे एक साल के लिए अभी तो बता रहा है। ओके, अगर आपको कोई सजेशन चाहिए तो नीचे आप सजेशन भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सजेशन में भी कुछ डोमेन्स आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन हम यहाँ पे allwithg डॉट कॉम ही लेने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको ऐड टू कार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आपको अगर साइनिंग करना है तो आप यहाँ से आप साइन कर सकते हैं या फिर आप ऐड टू कार्ट कर दीजिए। जैसे हम ऐड टू कार्ट करेंगे तो यहाँ पे हमने जो domain परचेज़ किया है उसको यहाँ पे कि, कितने साल, दो इयर्स के लिए यहाँ पे हमें बारह सौ के समथिंग यहाँ पे हमें पड़ेगा, ये हमें बता रहा है। तो कंटिन्यू कार्ट करते हैं। जैसे हम कंटिन्यू कार्ट करेंगे तो कुछ एडिशनल चार्जेस भी यहाँ पे हमें लेना है या नहीं लेना है इसके बारे में यहाँ पे पूछा जाएगा। तो यहाँ पे आप प्रोटेक्शन के बारे में यहाँ पे बता रहा है। ओके, इस सेटअप में यहाँ पे जो domain प्रोटेक्शन के लिए कुछ यहाँ पे चार्जेस लगते हैं मंथली। तो यहाँ पे अगर आपको domain प्रोटेक्शन अगर चाहिए तो ये आप टिप रख सकते हैं या फिर अनटिप कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगा नो थैंक्स कर दीजिए, हमें कोई प्रोटेक्शन की ज़रूरत यहाँ पे फ़िलहाल तो नहीं है। यहाँ पे आपका नया domain है तो इसके लिए ये ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं start your website for free का जो यहाँ पे भी टिप मार्क आ रहा है कमिंग सून का, तो ये भी आप निकाल दीजिए, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ से भी आप इस स्टेप को अनटिप कर दीजिए।
देन आप लास्ट में अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमें आ, इसे भी हम अनटिप कर देते हैं पहले। ओके, देन यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो एक ईमेल आईडी हमें क्रिएट करने को मिलेगा। तो इसकी ईमेल आईडी की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की हमें मंथली चार्ज आ रहा है। ओके, तो ये सब एडिशनल चार्जेस है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है हमें। ओके, तो यहाँ पे सिंपली आप नो थैंक्स कर दीजिए। तो अभी हमारा जो domain है वो सिर्फ हमें domain का ही चार्जेस देना है और कुछ टैक्सेस लगेंगे, कुछ टैक्स हमें पे करना पड़ेगा। ओके, तो चलिए हम अभी आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पे कंटिन्यू कार्ट कर दीजिए। जैसे हम कंटिन्यू टू कार्ट करेंगे तो हमारे फाइनल यहाँ पे हमें पेमेंट डिटेल्स और हमारा नाम, एड्रेस ये सब हमें फिल करना रहेगा अभी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सब प्रोसेस कंप्लीट कर दी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे हमारा जो टू इयर्स का जो हमें दिखा रहा है वो हमें यहाँ पे पता चल जाएगा। देन हमने जो एडिशनल चार्जेस थे वो हमने कैंसिल किए है पहले ही। अगर आप तीन इयर्स का लेना चाहते हैं या फिर आप वन इयर्स का आप लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हैं। देन अगर मैं आपको बता दूँ तो आप जैसे हम नीचे जाएंगे तो सब टोटल आपको यहाँ पे दिखा रहा है हमारा सब टोटल यहाँ पे कितना है टू इयर्स का। ओके, तो यहाँ पे टू इयर्स की जो प्राइस आप देख सकते हैं। ओके, और हम एडिशनल चार्जेस जो भी थे वो हमने यहाँ पे नहीं लिया है। तो ये गेट इट करके आप अगर यहाँ से लेना चाहते हैं तो आप यहाँ से फिर से ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अगर ये आपको इसी प्राइस में आपको चाहिए तो आपको यहाँ पे प्रोमो कोड देखने को मिल जाएगा। ओके, तो ये जो प्रोमो कोड है उसे आपको इस प्रोमो कोड को जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस प्रोमो कोड को हमें पेस्ट यानी कि हमें टाइप करना है। तो इसी प्रोमो कोड को हमें यहाँ पे टाइप करना है, तो इसे हम सिलेक्ट करेंगे पहले तो। ओके, देन आपको इसी प्रोमो कोड को यहाँ पे आपको डालना है। तो चलिए हम प्रोमो कोड को पहले तो हम ले लेते हैं। हमारा जो प्रोमो कोड है ये वाला प्रोमो कोड, इसे हमें टाइप करना है। सो दोस्तों, हमने यहाँ पे हमारा जो प्रोमो कोड है वो यहाँ पे टाइप कर दिया है और यहाँ पे हम सेट कर देंगे। यहाँ पे हमारा प्रोमो कोड को हम एंटर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो प्रोमो कोड है वो यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। ओके, तो इस तरह से हमें एक प्रोमो कोड यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है। तो आप अगर फिर से एक बार देख लीजिए, आपकी जो प्राइस है ये सेम ही रही है। ओके, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं हुआ है। ओके, तो आप एक बार पढ़ लीजिए, यहाँ पे आठ सौ रुपीज़ का हमें सेविंग मिल रहा है यहाँ पे। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे फाइनली हम I am getting to pay पे यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है, ओके, तो ये हम सिलेक्ट कर लेते हैं।
ओके, जैसे हम सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन की रिक्वायर्ड होगी। ओके, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी फेसबुक से आप लॉगिन कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से आप जिस भी जिस जहाँ से भी आप लॉगिन करना चाहते हो तो यहाँ पे ये वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं गूगल से ईमेल आईडी से लॉगिन करने वाला हूँ, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप भी जिससे लॉगिन करना चाहते हैं वो आप प्लेटफॉर्म सिलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए मैं हमें यहाँ पे जो मेरी ईमेल आईडी है उससे मैं लॉगिन करने वाला हूँ, तो हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ईमेल आईडी से लॉगिन कर लिया है। जब भी आप जो भी ईमेल आईडी से लॉगिन करते हैं उसी ईमेल आईडी से आप godaddy का अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ये आप ख्याल रखिएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हमें यहाँ पे जो हमारी पर्सनल डिटेल्स है, जैसे कि हम कहाँ से रहते हैं, हमारा एड्रेस, पिन कोड, ये सब हमें यहाँ पे टाइप करना है। तो आप अपने हिसाब से आप जहाँ भी रहते हैं, आपका जो नेम है, ओके, आप जहाँ भी रहते हैं, आपका पिन कोड क्या है, वो सब आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं स्किप करने वाला हूँ ये सारी ऑप्शंस को। सो फ्रेंड्स, आपका जो भी बिलिंग इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं मेरा बिलिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। मेरा नेम और surname, mobile number, address, pin code, city, ये सब हमें यहाँ पे टाइप करना है। ओके, तो आप भी अपने हिसाब से ये सब ऑप्शन को टाइप कर दीजिए। मैं आपको ये बताता हूँ आपको और क्या करना है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे मेरी बिलिंग इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे टाइप कर दी है। तो यहाँ पे अगर आपके पास जीएसटी है तो आप यहाँ पे जीएसटी टाइप कर सकते हैं, या फिर आपके पास नहीं है तो आप सिंपली सेव कर दीजिए। इसे हम सेव करेंगे तो यहाँ पे हमें पेमेंट मेथड यहाँ पे हमें दिखा रहा है। ओके, तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हम क्रेडिट कार्ड यहाँ पे शो कर रहा है। अगर इससे पहले आप फिर से बिलिंग इन्फॉर्मेशन अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन में जाके आप बिलिंग इन्फॉर्मेशन एडिट कर सकते हैं। ओके, तो फिर से अगर आप कुछ गलत लिख दिया है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको बिलिंग मेथड के लिए आपको बता दूँ तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। क्रेडिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, debit card है। आप जिस टाइप से यहाँ पे बिलिंग मेथड सिलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। सो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे अब सिलेक्ट करने वाले हैं कौन सा हमारा यहाँ पे है। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे ऑप्शन आपको दिया गया है क्रेडिट कार्ड के लिए आप तुरंत ही यहाँ से परचेस कर सकते हैं, लेकिन नेट बैंकिंग debit card के लिए आपको आ, अलग ऑप्शन दिया जाएगा। तो चलिए हम हमारा जो debit card है वो हम सिलेक्ट करने वाले हैं। तो मैं debit card के ऊपर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रिव्यू ऑर्डर के लिए चला जाता हूँ। तो जैसे हम debit card सिलेक्ट करके रिव्यू ऑर्डर पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे हमारे पास ये पेज ओपन हो चुका है और हम debit card से इसे परचेस करने वाले हैं। तो हमारी फाइनल अमाउंट आप देख सकते हैं पंद्रह सौ रुपये के आसपास हमारी फाइनल अमाउंट आई है। एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ हमें दो ईयर्स के लिए पे करना रहेगा टैक्स के साथ। तो आप टैक्स भी देख सकते हैं हमारा जो कितना टैक्स बन रहा है। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कंटिन्यू पेमेंट हम करना चाहते हैं तो नीचे से कंटिन्यू पेमेंट हम कर देते हैं। तो चलिए ये सब आप पहले तो एक बार पहले ध्यान से देख लीजिए, कुछ गलत तो नहीं किया है। अगर आपने परफेक्ट कर लिया है, आपको कॉन्फिडेंस है कि आपने परफेक्ट सेव किया है तो कंटिन्यू पेमेंट कर दीजिए। तो चलिए मैं कंटिन्यू पेमेंट जैसे करूँगा तो यहाँ पे हमें पेमेंट के लिए debit card का ऑप्शन यहाँ पे हमें godaddy की तरफ से ही यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट मेथड एक ओपन हो जाएगा। तो फिर से यहाँ पे हमारी पूरी बिलिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पहले हमें शो करेगी ऊपर के साइड, और यहाँ पे हमें जो बिलिंग मेथड है, जिस जिस तरह से हमें बिलिंग करना है, credit card, debit card, net banking, जिस टाइप की आपको बिलिंग मेथड सिलेक्ट करनी है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे debit card का ऑप्शन सिलेक्ट करने वाला हूँ। ओके, जैसे हम debit card सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका जो कार्ड टाइप है, ओके, तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कई तरह के बिलिंग मेथड यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं debit card का ऑप्शन सिलेक्ट करने वाला हूँ। तो आप भी अपने हिसाब से जिस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। देन जैसे हम यहाँ मैं यहाँ पे debit card सिलेक्ट करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, यानी कि जो debit card में जो वीज़ा कार्ड होता है, रुपे कार्ड होता है, आपका जिस टाइप का भी कार्ड है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। तो मेरा तो कार्ड है रुपे, तो वो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और आप भी अपने हिसाब से आपका जो भी कार्ड है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको पता ही है यहाँ पे आपको कार्ड नंबर देना है। ओके, कार्ड नंबर के बाद आपको एक्सपायरी डेट देनी है। ओके, एक्सपायरी डेट देने के बाद आपको जो कार्ड का जो नंबर होता है वो यहाँ पे टाइप करना है। देन ये सब कंप्लीट हो जाने के बाद आपको रिन्यूअल के लिए ये मैसेज को अनटिप कर देना है। ओके, देन आप परचेस कर सकते हैं, पेमेंट दे सकते हैं। तो चलिए हम मैं मेरा पेमेंट कर देता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे मेरा रुपये सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे कार्ड नंबर और ये सब फिल कर देता हूँ, तो आप भी कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, हमने पूरी इन्फॉर्मेशन टिप कर दी है और यहाँ पे रिन्यूअल के लिए यहाँ जो जो टिप मार्क है वो आपको हटा देना है और आप आपको ये जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली आपको कर देना है। ओके, तो हमने पेमेंट यहाँ पे कर दी है और यहाँ पे प्रोसेस हो रही है। सो फ्रेंड्स, जैसे हम प्रोसेस करते हैं तो यहाँ पे हमें मोबाइल पे ओटीपी आएगा। ओके, तो आप ख्याल रखिए, आप जब भी ये पेमेंट करें तो अपना मोबाइल जो भी है वो अपने पास रखिए, जो भी मोबाइल अपने बैंक अकाउंट से जॉइंट करके रखा है। ओके, जो भी मोबाइल नंबर है, तो आपको यहाँ पे ओटीपी आ जाएगा। अगर आपको ओटीपी नहीं आता तो आप रीसेंड ओटीपी पे सिलेक्ट करके आप ओटीपी ले सकते हैं और यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो चलिए हमें ओटीपी आ चुका है तो हम ओटीपी यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। ओटीपी टाइप कर लेने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है।
तो हम जैसे हम सबमिट करेंगे तो हमारा जो यहाँ पे पेमेंट है वो कंफर्म हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से हम एक godaddy का domain परचेस कर सकते हैं। domain परचेस हमने यहाँ पे कर लिया है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट है ये 1500 के आसपास आ चुका है। तो हमने यहाँ पे ऑर्डर कंफर्म कर लिया है। सो फ्रेंड्स, अभी आपको एक ईमेल कंफर्मेशन लेना है, जिसे हमें एक ईमेल आता है तो हमारा जो जो भी हमने ईमेल दिया था वो ईमेल कंफर्मेशन के लिए हमें हमारी ईमेल आईडी पे जाना पड़ेगा। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मेरा domain है ये मुझे मिला है या नहीं, इसे चेक करने के लिए बहुत ही आसान तरीके है। आपको यहाँ पे एक न्यू टैब में जाना है। ओके, तो इससे पहले ये जो अगर आपको ये प्रिंट आउट निकालना है तो यहाँ पे प्रिंट, यहाँ पे आपको जो प्रिंट है ये आप यहाँ से प्रिंट रिसिप्ट आप निकाल सकते हैं। ओके, तो जैसे हम प्रिंट रिसिप्ट पे जाएंगे तो यहाँ से आप अगर प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो आप प्रिंट आउट यहाँ पे निकाल सकते हैं। सो यहाँ से आप प्रिंट आउट टाइप करेंगे, जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। ओके ओके तो यहाँ से आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। सो मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हमने हमें पता चल गया कि हमारा जो domain है वो सक्सेसफुली हमें बाय कर लिया है या फिर हमारे पास वो domain आ चुका है। तो इसके लिए हमें एक न्यू टैब ओपन करना पड़ेगा। ओके, सो यहाँ पे न्यू टैब ओपन करने के बाद आपने जो भी domain परचेस किया है वो यहाँ पे टाइप कर दीजिए। तो मैंने allwithg dot com लिया है, तो यहाँ पे मैं सिंपली टाइप करूँगा तो आप godaddy के पेज पे चले जाएंगे। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैं टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो godaddy की प्रोफाइल है उस पर मैं डायरेक्टली चला जाऊँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा domain है ये हमने परचेस फाइनली कर लिया है, तो हमारा परचेस हो चुका है। तो इससे आपको पता चल जाएगा। ओके, सो फ्रेंड्स, अब हमें एक ईमेल कंफर्मेशन देना है। ओके, तो हमारी जो ईमेल आईडी है वो अभी कंफर्मेशन लेनी है। तो हम ईमेल, हमारी जो ईमेल अकाउंट जो भी हमने जीमेल से लॉगिन किया था तो उससे ईमेल आईडी से लॉगिन हो जाते हैं। तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जो डॉट कॉम, ये जो allwithg डॉट कॉम मैंने लिया है, ये मेरा ऑलरेडी एक ब्लॉग स्पॉट्स पे आ, एक Blogger है, इसके लिए मैंने ये domain परचेस किया है। तो चलिए हम देख लेते हैं allwithg dot blogspot dot com, ये मेरा ऑलरेडी एक Blog है जिसके लिए मैंने domain परचेस किया है। ओके, तो Blogger में किस तरह से हमें ये सब domain को ऐड करना है, किस तरह से एक domain को, सब domain को Blogger के अंदर ऐड किया जाता है, तो इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो आएगा, तो वो वीडियो आप ज़रूर से देखिएगा। तो इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी मिल जाएगी, तो वहाँ जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसके बारे में वीडियो बनाने वाला हूँ कि Blogger में किस तरह से डॉट कॉम domain को हम ऐड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम हमारा ईमेल कंफर्मेशन कर लेते हैं। हमें ईमेल आ चुका है। तो अब जैसे हम जीमेल आईडी में जाएंगे, जो भी ईमेल हमने दिया है उसी जीमेल आईडी से आप लॉगिन कर लीजिए। तो हमारा यहाँ पे मैं जीमेल में चला जाता हूँ।
तो हम जैसे यहाँ पे हमारा जो मेल बॉक्स ओपन होगा तो यहाँ पे हमें दो ईमेल आए होंगे। ओके, एक वेलकम का ईमेल होगा और एक ईमेल कंफर्म ईमेल कंफर्मेशन का ईमेल होगा। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ईमेल कंफर्मेशन का ईमेल हमें दिया गया है, तो इसे हमें ओपन करना है। तो जैसे हम ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं verify your email address, okay, to use your domain. तो यहाँ पे हमें जो ईमेल वेरीफाई करना है यहाँ पे, तो सिंपली मैं यहाँ पे वेरीफाई ईमेल कर देता हूँ। तो आप भी अपने हिसाब से आप अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो आप देख से देख लीजिएगा, ये ऑप्शन आप मिस मत कीजिएगा। यहाँ पे आपको अपना जो ईमेल है वो कंफर्म करना है। तो यहाँ पे हमारी जो ईमेल एड्रेस है ये वेरीफाई हो चुकी है godaddy के साथ। ओके, तब हम domain जो है वो एक्सेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ ब्लॉगर्स के साथ, अगर आपके पास Blogger है, अगर आप Blogger के साथ Website बनाना चाहते हैं डॉट कॉम परचेस करने के बाद, तो Blogger में किस तरह से domain को ऐड किया जाता है इसके बारे में इसके बारे में ये वीडियो बनाने वाला हूँ। तो नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगा इसके बारे में मैं एक वीडियो बनाऊंगा और उसको मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, तो वहां जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो जरूर से वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और आपने अगर domain परचेस मेरे वीडियो को देखने के बाद परचेस कर लिया है तो ज़रूर से मुझे कमेंट बताइएगा आपने कौन सा domain परचेस किया है। सो फ्रेंड्स, आपको अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो ज़रूर से आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।